तो फाइनली दोस्तों यार poco की तरफ से एक और नया फोर जी स्मार्टफोन इंडिया में अब बहुत ही जल्द दस्तक देने वाला है, क्योंकि दोस्तों ये स्मार्टफोन काफ़ी जगहों पर ऑनलाइन स्पॉट किया जा चुका है। साथ ही दोस्तों इंडिया के poco के ऑफिशियल्स ने भी यहाँ पर हिंट दे दिया कि ये स्मार्टफोन अब इंडिया में बहुत ही जल्द लॉन्च कर दिया जाएगा। वैसे दोस्तों स्मार्टफोन की क्या specification होने वाली है, क्या कुछ फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे, उसके बारे में तो हम बात करेंगे ही। साथ में दोस्तों यहाँ पर क्या रूमर्स वगैरह है उसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और काफ़ी हेल्पफुल होने वाली, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब और घंटी बटन को जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है राम और Gadgets news hindi पे आप सभी का स्वागत है। तो भाई सबसे पहले हम यहाँ पर थोड़ी सी डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात कर लेते हैं। वैसे तो इस स्मार्टफोन के कोई भी renders वगैरह अभी तक तो सामने नहीं आए, लेकिन भाई इतना तो कंफर्म है कि ये स्मार्टफोन आपको प्लास्टिक बिल्ड पर ही देखने को मिलेगा, जहां पर आपको प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक की फ्रेम और साथ ही फ्रंट में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन जरूर देखने को मिलेगा। रही बात दोस्तों स्मार्टफोन के डिजाइन की गाइस, तो भाई यहाँ पर इस स्मार्टफोन की एक इमेज सामने आ चुकी है, जहां पर आप देख सकते हैं कि बैक साइड में आपको यहाँ पर लेदर की फिनिशिंग देखने को मिल रही है। और दोस्तों ये जो ट्वीट है ये ऑफिशियली तौर पर poco की तरफ से ट्वीट किया गया है, तो इतना तो कंफर्म है गाइस कि ये जो स्मार्टफोन है ये इंडिया में बहुत ही जल्द आने वाला है। अब यहाँ पर हमें कैमरा मॉड्यूल कैसा देखने को मिलने वाला है वो तो यहाँ पर कंफर्म नहीं हो पाया। हो सकता है कि आपको यहाँ पर Poco M four five G या फिर M five Pro five G की तरह देखने को मिल जाए। यहाँ पर आपको बैक साइड में रेक्टेंगुलर शेप के साथ में तीन कैमरा, साथ ही में एल ई डी फ्लैश और poco की ब्रांडिंग भी देखने को मिल सकती है। फ्रंट लुक की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको possibly punch hole cutout selfie camera देखने को मिलने वाला है, जिसका मतलब दोस्तों कि आपको यहाँ पर चिन और बेजल्स वगैरह भी काफ़ी पतले देखने को मिलेंगे, तो फ्रंट लुक भी अच्छा होने वाला है। लेकिन यहाँ पर भी थोड़ा सा डाउट है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर एक ट्वीट सामने आया है और अगर हम इस ट्वीट की माने तो गाइज यहाँ पर आपको we notch वाली डिस्प्ले देखने को मिल सकती है। और अगर ये लीक सही होती गाइज तो यहाँ पर आपको फ्रंट लुक एवरेज टाइप का मिलेगा, लेकिन आपको यहाँ पर बैक लुक से उतनी खास शिकायत नहीं आने वाली है। और साथ ही साथ दोस्तों ये जो स्मार्टफोन होगा आपको बिल्ड क्वालिटी के मामले में भी अच्छा मिल जाएगा। लेकिन फिलहाल के लिए हम यही मानकर चलते हैं कि हमें यहाँ पर पंच होल कटआउट डिजाइन ही देखने को मिलने वाला है। रही बात स्मार्टफोन के कलर वेरिएंट्स की दोस्तों, तो यहाँ पर आपको दो कलर वेरिएंट्स तो पक्का देखने को मिलने वाले हैं, ब्लू और येलो। साथ ही में यहाँ पर यह भी लीक आ चुकी है कि आपको यहाँ पर ब्लैक कलर का भी एक वेरिएंट देखने को मिल सकता है। सो गाइज ये तो बात हुई यहाँ पर डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं फोन के मेन फीचर्स की। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको सिक्स पॉइंट पाँच आठ इंचेस यानी कि ऑलमोस्ट सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, जहां पर आपको फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन और I P S panel का सपोर्ट देखने को मिलेगा। साथ ही में ट्वेंटी टू नाइन का एस्पेक्ट रेशियो और लगभग फोर हंड्रेड पी पी आई का आपको यहाँ पर सपोर्ट भी मिल जाएगा। इसके अलावा वाइड वाइन एल वन का सर्टिफिकेशन भी होने वाला है और जैसा कि मैंने आपको बताया कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का सपोर्ट भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ब्राइटनेस की बात करें गाइस तो पॉसिबली आपको यहाँ पर up to six hundred nits की पीक ब्राइटनेस देखने को मिल सकती है। गेमिंग की बात करें दोस्तों तो आइदर आपको यहाँ पर वन ट्वेंटी हर्ट्ज या फिर नाइंटी हर्ट्ज की हाई रिफ्रेश रेट देखने को मिल सकती है और पॉसिबली आपको यहाँ पर टू फोर्टी हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट का सपोर्ट भी देखने को मिल सकता है। तो और दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी होने वाली वो आपको यहाँ पर अच्छी मिलेगी। डिस्प्ले वाइज आपको यहाँ पर कोई खास दिक्कत नहीं आने वाली।
इसी के साथ में दोस्तों बढ़ते आगे और बात करते हैं आप यहाँ पर फोन की आंखों के बारे में। तो भाई यहाँ पर जो रूमर्स निकल कर आए हैं उस हिसाब से बैक साइड में आपको यहाँ पर ट्रिपल कैमरा की हाउसिंग देखने को मिल सकती है, जहाँ पर मेन कैमरा लगा होगा पचास मेगापिक्सल का, पॉसिबली आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस हो सकता है और दो मेगापिक्सल का आपको यहाँ पर एक मैक्रो या फिर डेप्थ सेंसर देखने को मिल सकता है। सामने की बात करें तो सामने आपको यहाँ पर सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी स्नैपर मिल जाएगा। कैमरा सेटअप फोन का यहाँ पर डिसेंट रहने वाला है, इमेज आउटपुट वगैरह भी आपको यहाँ पर डिसेंट मिल जाएंगे। रही बात वीडियो रिकॉर्डिंग की, तो दोस्तों आप यहाँ पर फ्रंट और बैक दोनों ही कैमरा से फुल एच डी की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं up to thirty F P S. Guys हाँ तो भाई अब बात कर लेते हैं फोन के ब्रेन की। तो भाई ये जो स्मार्टफोन है ये आने वाला है एक लेटेस्ट चिपसेट के साथ में, जहां पर आपको देखने को मिलेगा मीडियाटेक का हीलियो जी नाइन्टी नाइन। ऐसा दोस्तों यहाँ पर लीक्स आए हैं कि इस स्मार्टफोन के अंदर हमें जी नाइन्टी सीरीज का ही प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है। तो यार यहाँ पर जो सबसे लेटेस्ट प्रोसेसर है वो है जी नाइन्टी नाइन। तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस यही है दोस्तों कि इस स्मार्टफोन के अंदर हमें मीडियाटेक का हीलियो जी नाइन्टी नाइन वाला चिपसेट देखने को मिल सकता है। और अगर हम बात करें इस चिपसेट की, तो दोस्तों ये चिपसेट सिक्स नैनोमीटर की फैब्रिकेशन पर बना हुआ है, तो हीटिंग वगैरह आपको यहाँ पर काफ़ी कम देखने को मिलेगी। और हाँ भाई फ़ोन के अंदर लिक्विड कूलिंग सिस्टम का जो ट्रेंड है वो तो लगातार चल रहा है, इसकी मदद से फ़ोन यहाँ पर और भी कम हीट होगा, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। वैसे परफॉर्मेंस की बात करें तो दोस्तों डेली टास्क वगैरह के लिए ये जो चिपसेट है ये बना हुआ है आर्म we eight के आर्किटेक्चर पर, जहां पर आपको मिलते हैं टोटल आठ कोर, जिसमें से पहले जो दो कोर है वो आपको मिलते हैं two point two gigahertz पर कोर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स के, बाकी के छह कोर आपको दिए गए हैं दो गीगाहर्ट्ज़ पर कोर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव के, जो कि आपके मीडियम टास्क और पावर एफिशिएंसी को मैनेज करते हैं। तो परफॉर्मेंस दोस्तों आपको यहाँ पर काफ़ी बढ़िया देखने को मिलने वाली है, परफॉर्मेंस में आपको यहाँ पर शिकायत नहीं आएगी। गेमिंग की बात करें तो गेमिंग के लिए आपको दिया गया है आर्म माली G fifty seven M C two का दो कोर का जी पी यू, हालांकि दो कोर का है लेकिन गेमिंग आपको काफ़ी अच्छी करा देता है। हल्की फुल्की वीडियो एडिटिंग और रेंडरिंग जैसे टास्क भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। सो परफॉर्मेंस में आपको यहाँ पर शिकायत नहीं आने वाली। तो भाई ब्रेन को तो हुक्म चलाना है वो तो हुक्म चला देगा, लेकिन उसके साथ में इसके हाथ और पैर भी तो काम करने चाहिए। तो भाई इस फोन के अंदर पॉसिबली आपको मिलने वाली है छह जी बी की रैम, जहां पर रैम की क्वालिटी होगी L P D D R four X. Storage की बात करें तो चौंसठ और एक सौ अट्ठाईस जी बी की इनबिल्ट स्टोरेज आपको यहाँ पर देखने को मिल सकती है और स्टोरेज की क्वालिटी होगी U F S two point two. तो भाई फ़ोन यहाँ पर पढ़ाकू होने वाला है, आपको पढ़ाने और लिखाने में ज़्यादा यहाँ पर फोकस नहीं करना पड़ेगा और ऐप लोडिंग टाइम भी आपको यहाँ पर फास्ट निकाल कर देगा। तो परफॉर्मेंस मॉड्यूल फ़ोन का यहाँ पर काफ़ी अच्छा मिलने वाला है, वहाँ पर आपको कोई शिकायत नहीं आएगी। हाँ तो भाई आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं फ़ोन के पावर हाउस यानी फ़ोन के पेट के बारे में। तो दोस्तों इस फ़ोन के अंदर आपको मिलने वाली है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी। तो कॉम्बिनेशन अच्छा है भाई, आपको यहाँ पर सिक्स नैनोमीटर का चिपसेट देखने को मिल जाएगा, जिस वजह से आपको यहाँ पर मीडियम यूजिंग पर एक दिन का बैकअप काफ़ी आराम से मिलने वाला है। साथ ही में आपको यहाँ पर तैंतीस वॉट की चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, मिल सकता है।
और चार्जिंग के लिए टाइप सी वाली पोर्ट देखने को मिल जाएगी। तो बैटरी मॉडल फ़ोन का यहाँ पर अच्छा रहने वाला है, वहाँ पर भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसी के साथ में बढ़ते हैं आगे और बात कर लेते हैं फ़ोन के पहनावे की। तो दोस्तों यहाँ पर आपको दिया जाएगा side mounted fingerprint sensor, three point five M M का जैक फोन के अंदर आपको डेफिनेटली देखने को मिलने वाला है। ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर्स भी आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों काफ़ी सारे स्मार्टफोन्स यहाँ पर अंडर फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस पर poco की तरफ से लॉन्च किए गए हैं, जहाँ पर हमें ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर्स तो देखने को मिलते ही हैं, तो वो आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। रही बात कार्ड ऑप्शन की, तो पॉसिबली आपको यहाँ पर ट्रिपल कार्ड का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। सो आप यहाँ पर एक साथ में दो फोर जी सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा पाएंगे। रही बात एक्स्ट्रा फीचर्स की भाई, तो यहाँ पर आपको I R blaster वगैरह देखने को मिल जाएंगे, तो ये अच्छी बात है। और अगर हम बात करें फ़ोन के यूज़र इंटरफेस यानी फ़ोन की आत्मा की, तो भाई इस फ़ोन के अंदर आपको मिलने वाला है Android twelve out of the box, जहां पर आपको मिल जाएगा M I U thirteen. वैसे दोस्तों यहाँ पर आपको poco की कस्टम स्क्रीन देखने को मिलेगी, तो थोड़े बड़े ब्लॉटवेयर ऐप और ऐड आपको यहाँ पर कम मिलेंगे, लेकिन ओवरऑल सॉफ्टवेयर परफॉर्मेंस है भाई वो आपको यहाँ पर अच्छी मिल जाएगी, तो उसमें भी आपको यहाँ पर कोई शिकायत नहीं आने वाली। बात दोस्तों स्मार्टफोन की launch date की, तो गाइस जैसा कि मैंने आपको बताया poco के ऑफिशियल्स ने यहाँ पर एक इमेज ट्वीट की है जहाँ पर आपको स्मार्टफोन का बैक साइड देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर ये हिंट किया गया है कि ये जो स्मार्टफोन है ये इंडिया लॉन्च के लिए तैयार है और पॉसिबली गाइस ये स्मार्टफोन हमें सितंबर महीने में ही इंडिया में लॉन्च होता हुआ भी देखने को मिल जाएगा। रही बात दोस्तों स्मार्टफोन की प्राइसिंग की, तो यार उसको लेकर के अभी तक कोई खास लीक्स वगैरह नहीं आए, लेकिन यहाँ पर रूमर्स का मानना ये है कि स्मार्टफोन का जो बेस वेरिएंट होगा वो हमें अंडर फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस पर देखने को मिल सकता है। मे बी दोस्तों ये हो सकता है चौदह हज़ार रुपये या फिर पंद्रह हज़ार रुपये ही हो, लेकिन पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर आपको ये स्मार्टफोन डेफिनेटली देखने को मिल सकता है। और गाइज अगर यहाँ पर हम specification को ध्यान दें तो अगर ये स्मार्टफोन ठीक इसी specification के साथ में इंडिया में लॉन्च किया जाता है तब तो दोस्तों पंद्रह हज़ार रुपये के हिसाब से एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सभी की सभी specification पूरी कंफर्म नहीं है, कुछ लीक्स हैं तो कुछ रूमर्स हैं, तो यहाँ पर ये कंफर्म नहीं कहा जा सकता कि ये स्मार्टफोन हंड्रेड परसेंट इसी specification के साथ में लॉन्च किया जाएगा। फिलहाल के लिए जो भी specification हमारे सामने आई थी वो हमने आपके साथ शेयर कर दी है। आपको क्या लगता है, क्या ये स्मार्टफोन इसी specification के साथ में या फिर इसी प्राइस पर लॉन्च किया जा सकता है या नहीं, वो मुझे आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही। उम्मीद है आप सभी को आज की वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक और शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब और घंटी बटन को जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं इसी एक और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।